तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के nextinnovel के एपिसोड नंबर 101 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng ड्रैगन स्टार पे आ चुका था और अब वो अपना रजिस्ट्रेशन करवाने जाता है। तो अब Luo Feng ऑफिस की तरफ जाने लगता है और वहाँ पे वो बबाता से पूछता है कि यहाँ पर स्टार लेवल सेवन एट नाइन तक के बंदे हैं, लेकिन मैंने अभी तक कोई यूनिवर्सल लेवल का बंदा को क्यों नहीं देखा। तो बबाता कहती है कि यहाँ पर स्टार लेवल ऑलरेडी ही एक स्टेटस की पहचान है और इस ब्लू सिल्वर एम्पायर में भी कुछ ही यूनिवर्सल लेवल के बंदे हैं, इसलिए उन्हें देख पाना मुश्किल होता है। अब Luo Feng चलते चलते गेट तक पहुंच जाता है जहाँ पे वो ब्लैक ड्रैगन एम्पायर का स्टेशन था और उसके एंट्रेंस पे दो बड़े गार्ड्स खड़े थे जो कि छः मीटर लंबे थे। अब वो गार्ड जैसे ही Luo Feng के पीछे उन दोनों लिक्विड सिल्वर गार्ड्स को देखते हैं तो वो भी हैरान हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि Luo Feng कोई बड़े फैमिली से ताल्लुकात रखता है, तो उसे वो लोग रिस्पेक्ट देते हुए अंदर बुलाते हैं। अब Luo Feng उस हॉल में अंदर आ जाता है और वहाँ पे उस लेवल के मुताबिक जाना था और Luo Feng लेवल 32 को चूज करता है। इसके बाद Luo Feng लेवल 32 फ्लोर पे चला जाता है। अब वहाँ पे एक लेडी आती है और वो कहती है कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ। तो Luo Feng कहता है कि मैं यहाँ black dragon mountain empire national का सिटीजनशिप लेने आया हूँ। अब Luo Feng ये सब बड़े आराम से पूछ पा रहा था क्योंकि बबाता ने उसे पहले ही इंस्ट्रक्शन दे दिया था कि उसे कैसे रिएक्ट करना है। अब ये सुनकर वो लेडी भी शौक होती है कि Luo Feng nationality के लिए यहाँ आया है, क्योंकि वैसे भी Luo Feng बड़ा हो चुका था तो उसके पास खुद की अभी nationality होनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी वो ज़्यादा सवाल नहीं पूछती है और उसे एक रूम में ले जाती है और वहाँ से उसे गेट के अंदर जाना पड़ता है। और वहाँ पे दो आदमी थे जो Luo Feng को सस्पिशियस निगाहों से देख रहे होते हैं, लेकिन जब वो Luo Feng के पीछे उन दोनों सिल्वर गार्ड्स को देखते हैं तो उनके चेहरे के स्माइल बदल जाते हैं, और क्योंकि उन्हें भी लगा कि Luo Feng एक नोबल फैमिली से ताल्लुकात रखता है और वो कहते हैं कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ। तो Luo Feng कहता है कि मैं यहाँ ब्लैक ड्रैगन माउंटेन को ज्वाइन करने आया हूँ। और यहाँ भी वो लोग Luo Feng से nationality पूछते हैं, लेकिन Luo Feng की तो कोई nationality ही नहीं थी। अब उन्हें लगता है कि ये जरूर इलाइट ट्रेनिंग में गया होगा और अभी ही यूनिवर्स में सैर पे निकला होगा, इसलिए इसके पास अभी nationality नहीं है, और वो उसे रुकने को बोलते हैं। और यहाँ पे कई सारे पेपर प्रिंट्स होके आते हैं और जैसे कि Luo Feng के पास अभी कोई nationality नहीं थी तो उसे कई सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता।
और यहाँ पे ज्वाइनिंग की फीस 50 ब्लैक ड्रैगन डॉलर्स थी। अब Luo Feng फिर से एक गानू कॉइन निकालता है, जिसे देखकर वो सब हैरान होते हैं और फिर यहाँ पे वो लोग Luo Feng को 950 ब्लैक ड्रैगन डॉलर वापस करते हैं। और यहाँ पे Luo Feng को कुछ पेपर वर्क के लिए भी जाना पड़ता है और करीब 20 मिनट के बाद Luo Feng अपने आइडेंटिफिकेशन कार्ड को ले लेता है और यहाँ पे Luo Feng ऑफिशियली एक ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर का सिटीजनशिप ले लेता है। और यहाँ पे Luo Feng उस आइडेंटिफिकेशन कार्ड को देखता है, जिसे देखकर वो कहता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, इतना कि कि एक अर्थ का वॉर गॉड भी अगर अपने फुल स्ट्रेंथ से इस पे अटैक करे तो भी इसे नहीं तोड़ पाएगा। अब इसके बाद Luo Feng बबाता से पूछता है कि आखिर मैं अपने वर्चुअल यूनिवर्स अकाउंट को कैसे खोल पाऊंगा। तो बबाता कहती है कि ये वहां से भी 100 किलोमीटर दूर है। और इसके बाद Luo Feng उसी के लिए निकल जाता है और बीच में बबाता Luo Feng को वर्चुअल यूनिवर्स स्पेस के बारे में बताती है कि इसमें हम कितने भी दूर क्यों ना होंगे, हम एक दूसरे से बात कर सकते हैं। और इस टेक्नोलॉजी के बारे में बबाता को भी नहीं पता होता है और इसे गानू एम्पायर भी नहीं ब्रेक कर पाया है, जो कि बहुत बड़ा एम्पायर था। और बबाता आगे इससे बताती है कि इस वर्ल्ड में उनसे भी कई गुना पावरफुल एंटिटीज एग्जिस्ट करती है, जो कि यूनिवर्स गैलेक्सी बैंक है, universe first bank, the battle arc coliseum, the universe mercenary alliance of the universe और वर्चुअल नेटवर्क कंपनी है। और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है और इसी बैंक में तुम्हारे टीचर्स ने भी अपने अकाउंट बनाए हुए थे। और बिग एक्स बैटल ग्राउंड ये एक बैटल ग्राउंड है अरीना की तरह। और यूनिवर्स मर्सनरी अलायंस एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 99% फाइटर उसे ज्वाइन करते हैं और यहाँ तक कि तुम्हारे टीचर भी उसी का एक पार्ट रह चुके हैं। अब उन सब बातों को Luo Feng बड़े ही आराम से समझ जाता है। और इसके बाद सीन चेंज करके हमें वर्चुअल यूनिवर्स नेटवर्क कंपनी को दिखाया जाता है, जहां पे एक लेडी Luo Feng से पूछती है कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ। तो Luo Feng उसे एक अकाउंट खोलने को बोलती है। तो वो लेडी ऑप्शन देती है कि इसके भी अलग अलग कैटेगरीज है, जो कि है हंड्रेड ईयर्स के लिए, थाउजेंड ईयर्स के लिए और फिर टेन थाउजेंड ईयर्स के लिए। और हर साल को आपको टेन ब्लैक ड्रैगन डॉलर्स के हिसाब से देना पड़ेगा। अब Luo Feng पूछता है कि क्या कि हम इसके अकाउंट के ओनर को ट्रेस कर सकते हैं। तो वो लेडी कहती है कि नहीं, कुछ अकाउंट्स को ट्रेस नहीं किया जा सकता है और वो जनरली हंड्रेड ईयर के सेट होते हैं और उनके प्राइस 2000 ब्लैक ड्रैगन डॉलर्स हैं। और यहाँ पे Luo Feng टेन अनट्रैकिंग अकाउंट्स और टेन कॉन्शियसनेस ट्रांसमिटिंग हेलमेट्स को ले लेता है। अब Luo Feng के यहाँ टोटल सेवनटीन गानू डॉलर्स खर्च हो चुके थे और फिर Luo Feng वहां से अपने स्टोरेज रिंग में रख लेता है। अब Luo Feng यहाँ पे प्रेटेंड करता है कि उसका रिंग सिर्फ 10 मीटर चौड़ा है, इससे बड़ा नहीं है, क्योंकि अगर Luo Feng के स्टोरेज रिंग के बारे में किसी को पता चल गया कि ये बहुत बड़ा है तो Luo Feng की इसमें जान भी जा सकती है। और Luo Feng के पास कई सारे ट्रेजर्स भी है और अनडाइंग बीइंग्स के बॉडी भी थे और ये बहुत ज़्यादा कीमती थे, इतने कि अनडाइंग बीइंग भी इसके लिए उसको मार सकते थे। और यहाँ पे तो यूनमो प्लैनेट के मास्टर का एक बाल का टुकड़ा भी एक ड्रैगन स्टार डोमेन लॉर्ड के जितना पावरफुल था। अब Luo Feng वहां से निकल जाता है और वो उस वक्त रेस्टोरेंट में होता है और वहां पे वो फ्रूट जूस ऑर्डर करता है और फिर वहां पे प्राइवेट रूम में चला जाता है जहाँ पे वो दरवाज़ा बंद कर लेता है। अब दरवाज़ा बंद होने के बाद Luo Feng उन दोनों सिल्वर गार्ड्स को उसे प्रोटेक्ट करने का ऑर्डर देता है और फिर Luo Feng बबाता को वर्चुअल यूनिवर्स में ले जाने को कहता है और यहीं पे बबाता भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था उस वर्चुअल यूनिवर्स में जाने के लिए। अब इसके बाद Luo Feng उस वर्चुअल स्पेस में इंटर हो जाता है और अब वो एक स्ट्रीट में आ जाता है और बबाता एक स्पीड के साइज में थी जो कि Luo Feng के साथ थी, ए के आई जैसे ही। और यहाँ पे लोग अभी गानू कॉन्टिनेंट के वर्चुअल यूनिवर्स में आ चुके थे जो कि एक आइलैंड में था और वो ब्लैक ड्रैगन माउंटेन का था। तो Luo Feng इसके बारे में पूछता है तो बबाता कहती है कि जितने भी ब्लैक ड्रैगन के लोग हैं वो इसी आइलैंड पे आते हैं जहाँ पे वर्चुअल स्पेस में इंटर करते हैं। हालांकि ये एक आइलैंड है लेकिन ये एक प्लैनेट से भी कई गुना ज़्यादा बड़ा है और जो भी यहाँ इंटर करता है उसका एक असिस्टेंट होती है और वो एक स्पीड के फॉर्म में उसके सोल्जर पे बैठी होती है जो उसे गाइड करती है। और आगे वो बबाता बताती है कि यहाँ तुम कुछ भी कर सकते हो, कोई भी बिजनेस के दिन जो तुम चाहो वो कर सकते हो, यहाँ से तुम अपने बैंक अकाउंट को भी सेटल कर सकते हो, यहाँ तक कि यहाँ पे तुम अपने मार्शल आर्ट्स को भी सीख सकते हो और उसको यहाँ प्रैक्टिस कर सकते हो। और यहाँ पे हर एक चीज़ मौजूद है और जो भी तुम रियलिटी में नहीं कर सकते या जो भी रियलिटी में करना नामुमकिन है उसे यहाँ पे किया जा सकता है। और यहाँ कई लोग हजारों सालों तक गेम खेलते हैं और तुम्हें जो गेम चाहिए वो कंपनी बना के दे देगी तुम्हें, लेकिन इसके लिए पैसे भी देने पड़ते हैं जो कि गरीब लोगों के पास नहीं होते हैं। अब ये सब सुनकर Luo Feng शौक हो जाता है, लेकिन बबाता कहती है कि फिर भी वर्चुअल स्पेस तो वर्चुअल ही रहेगा, तुम यहाँ कितने ही ट्रेन क्यों ना कर दो, तुम अपने फिजिकल बॉडी को ट्रेन नहीं कर सकते। और फिर ये बात करने के बाद बबाता Luo Feng को कहती है कि अभी तुम्हारा बीस्ट को 325 बी ग्रेड मेटल की ज़रूरत है और उसे वही मेटल स्वेलो करना है और मैंने उस लोकेशन को पता लगा लिया है जहां पे ये मेटल हमें मिल सकती है। तो Luo Feng कहता है कि हमारे पास तो पैसे ही नहीं है, तो आखिर हम उसे खरीदेंगे कैसे? और वो पूछता है कि हमें उसे खरीदने के लिए कितने पैसे की ज़रूरत होगी। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।